हेलो स्वागत है आपका मेरे सी यूट्यूब चैनल बार आज हम बात करेंगे एंसी आइटी का आज आपको चेप्टर नंबर सिक्स है आई पी क्लास 11 का इस इंट्रोड़क्शन तू नमपाई जे नमपाई के बारे में इसका पार्ट वन वीडियो पहले से आप बैक करके मेर बरूर देखिए इथी चैप्टर में हम सेकेंड वाला पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं इसका मतलब होता है एरे इसको जोड़ना ज्वाइनिंग टू और मोर एरे जोड़ना प्लस करना ठीक है मालों सब्सक्राइब है मेंस एपेंडिंग दा सीक्मेंस ओफ दे नजर आ रहा ह ठीक है तो यह इसका function होता है numpy का numpy concatenate function can be used to concatenate two or more arrays ठीक है two or more कोंसे वाले arrays 2-DเORIES इसको डिमेंशन ये पर वाक करता है जिसको रो वाइस और कॉलम वाइस दोनों तरीके से कर सकते हैं इसमें सभी के सभी dimensions of the arrays to be concatenated must match exactly तो यह रहा है डिए रहा रखने ज़रूरी है कि एक्सेटली पूरा एक्जेक्ट मैच करना चाहिए एक्सेट पूर दाइमेंशन ओफ एक्सेश अलॉंग इट्स दे नीड टू जोइन जिस एक्सेश पर हमें जोइन करना है मालों रोवाइस करना है तो रोज दोनों नमबर दोनों ही पर्टिकुलर एरेज की नमबर ओफ इसको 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 समझते हैं बाइडिफॉल देख चुके हैं कि जीरो से क्या होगा एक्क मैट्रिक्स बन जागा जिसका आपका डटाइब डी टाइप इन्हों ने दे रखा है एरे अरे टाइप का बन जागा यह और दो रो और तीन कोलम्स का इसमें साइज रहेगा यह देखिए अगर हम एरे बान को डिस्प्ले कराते हैं तो यह एरे बन आपका ऐसा बना है एले टू आपका इस तरीके से टू बाइस ही देखिए साइड भी नहीं शेप बता रखा इसका यह टू बाइटू है यह लिकत नहीं है देखिए ध्यान से हमने इसे क्या किया कॉन का टिनेट पहला रो देख़ो आपको पूरा पूरा एज़िदी यह एरे उटके आ गया यहां पर और साथ में यह वाला भी मैच करके एज़िदी इसके साथ लग गया एक्सिस बन बे किया है हमने कोई प्रब्लम नहीं है यहां तो हो जाएगा ठीक है लेकिन अगर हम इसको एक्सिस जीरो पर रखते हैं देखिए यह वाला एक्सिस सबका मैच निकार रहा है टू और थ्री वाला तो इस वेरे से एरे आएगा और यह नहीं कर पाएगा इन्पूट एरे डिमेंशन एक्सेप्ट फॉर्ड यहां की डिशिन एक्सेस मस्ट भी मैच एक्सेक्ट ली ठीक है यह जुरूरी है करना अपने स्टेक दिखते है री शेपिंग एरे री शेपिंग का मतलब उसको शेप चेंज करना ठीक है और एकम पूरो शेप भी बदल देंगे कि जो दो वाई तीन की थी इसको अलग ajud's communicate your एकोर चेंज नहीं करेगा उसको शिर्फ रीrang करेगा कम जादा नहीं करेगाoa को शेप चेंज़ कर देगा अट condemned to change the number of elements in the array using the writtenWow आयगा obviously तो अघ्सी इन दैनान करने सिर्फ उसका शेप बादिदेगया 21 तक बनेगा देखिए 10 से लेके 21 तक यह रेंज आ गए आपके बंडी एरे बन गया हमारा ठीक है एक यह रहूम है कि उन्हें कोई डामेंशन दिया नहीं थे तो इस गया बारा बारा अलिमेंट से तो अगर हम 3 इन्टू 4 करते हैं तब भी आपका 12 भी आएगा तेट इस पॉसिबल सारे सारे इसमें आ जाएंगे कम ज़्यादा नहीं होने चाहिए तो इसलिए डेकर आपको बताया तो शुरू में एर्र आदेगा अगर आपका रिजल्टेंट में रिशेप के अंदर अगर आप नंबर आफ एलिमेंट कम ज़्यादा करोगे तो उसकेस में चेंज नमबर वह एर्र ज इस्टिंग एर्य था उसको आपको रिशेप करके टूबाइ सिक्स में करते हैं तो इसकेस में यह देखिए पहली रोग और दूसरी रोग यह शेप चेंज हो गई ठीक है तो यह बहुत इसमें इतना जरूर ध्यान रखना है कि चेंज दी नमबर ओफ एलिमेंट्स इन दा आरे यूजेंग रिशेप रिजर्टिंग एर्य हम इसमें शेप चेंज कर सकते हैं लेकिन इते अलिमेंट्स का कंटिंग नमबर ओफ एलिमेंट्स चेंज नहीं कर सकते ना कम ना ज्याद़ अब देखिए नेके कि बखे मितिक अ करता है अरे को तोड़ना नमबरों पार्ट में अलग-अलग यह दिए कैसे करेंगे विए स्प्लिट इन एरे इंटु और मोर सब एरे सब एरे मतलब एरे का पार्ट दो या दो सी ज्यादा एरे में हम उसको कनवर्ट कर सकते हैं इसके लिए देखे नंपाई का स्प्लेट फं लिए और वी किन स्पेसिफाइद आइंटीजर एंड कि कितने नमबर अफ एलिमेंट में में कितने नमबर ऑफ एरे में स्प्लिट करना है इंडिकेट देखे अन का मतलब मालो सब्सक्राइब को एक एरे था उसको आपने एन में वैल्यू तीन देदी तो वो थ्री एक्वल पार्ट में डिस्ट्रिबीट हो जाएगा ठीक है ऐसे परेमिटर हम देखेस को प्रेक्टिकली भी करेंगे तो यह स्प्लिट फंक्शन है बाइडिफॉल्ट स्प्लिट एलॉंग एक्सी चलता है वो जीरो एक्सेस पे चलता है इसको ध्यार नखना है ठीक है कंसीटर देख इसको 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 डिवाइड कर देगा और फिर कोमा डालके यहां पर स्क्वेर वैकिट में होगा मेशा वन कोमा थ्री ठीक है तो इस तरिके से यह तीन पार्ट में इसको डिवाइड कर देगा ऐसी देखिए एक और उन्हें एक्जाम्बल दिया है एरे फॉर इस स्प्लिट ओन दा फॉर्स्ट रो एंड स्टोड ओन दा सब एरे फॉर्स्ट इदेखिए एरे फॉर आपका फॉर्स्ट में क्या आया पार्ट यह जैसे कि हमने इसमें बोला था कि विए तीन एक्वल पा इसको क्या एलिमेंट मिलेंगे यह देखिए फॉर्स्ट वाला इलिमेंट इसको प्रॉपर मिल गया यह देखिए यह दोनों हो आगा है ठीज है तो हमने पहले क्राज़िय था एक चाहिए और फिर हमें थीन चाहिए त्यों यह देखिए इसके इसने इसमी उलिए बाद अब आ का इसमीर धास हुआ फल at चीज़े करते हैं डिस्ट्रिब्यूट्ट तो स्प्लिट ऑंद फस्ट रो एंड स्टोर इन अफ्र सबसे पहले दो एक दिया था हम ने तो स्फ रो उतने फरस्ट वाले में डाल दिया फिर अगले वाले में सेकंड कैसी आया split after the first row के बाद जो बज गया end up to the third row after में third दिये ने दोखो पहले वाले में एक आएगा और दूसरे में third row तक आएगा ठीक है यह हमने पूरा पूरा दे दिये third row तक इसमें आ गया इसके बाद जो बज गया remaining part को आपका इसमें element में आ गया आपका that is the third part ठीक है तो इस वे में चलेगा है तो यहने कि first के पहले कितना चाहिए फिर दूसरे वाला कहां तक चलेगा और तीसरा दो बज जाएगा यह इसमें format रहता है इसका ठीक है अब देखिए यहां पर हमने दिया है एक्सिस अगर मालो सपोज हम वन दे देते हैं ठीक है एक्सिस वन का मतलब कोलम वाइस गेव्स तक कोलम इंडिकेट्स एलोंग विश्ट स्प्लिट आप देखिए हाँ पर हमने एक सी लिग दिया पर समझने के लिए कि कोलम वाइसे सेकेंड़ ताप्ट तीन हमने लिया यहां पर हमने स्प्रिटी प्रॉग्ट बन दिया है तो अब इसकंदर देखिए जैसे हमने दिया फॉस्ट तो फॉस्ट वाला आपका केवल फॉस्ट कोलम इसमें उटके आया है यह देखिए फॉस्ट कोलम कोलम वाज दिया है तो फॉस्ट कोलम यह वाला पूरा पूरा उट में इसमें आ गया फिर सेकेंड कहा तक यह देखिए second column तक आपका इसमें आ गया that means जो second column आपकी बची यह बीच वाली यह देखिए ठीक है और after remaining part remaining part किसमें बच जाएगा third वाले में remaining part में क्या बच गया last की दो two columns यह देखिए last की दो इत्में आ गई तो यह concept आपको ध्यान रखना है जब हम यह एक को माद दो देते हैं तो इसका मतलब होता है पहले का कि सिरफ first row first column उटके आई एक्सिस बने तो उसके बाद second का मतलब तो second attribute दिया कि वह अगला जो array बनेगा वह कहां तक बनेगा फिर तीसरे में क्या होगा जो बच गया इस तरीके से आपका third में आ जाएगा जो बच गया implies to split is equal to parts equal to the यहां पर देखिए अब हम equal कर रहे हैं यहां पर सब्सक्राइब कर रहे हैं एक्सिस बन कर रहे हैं तो दोनों के दोनों parts में distribute कर देगा यह in appreciate पहले यह हो गया और दूसरा आरे आपका यह होगया एक पार्ट में distribute हो गया σωक्यों में एक्सेस बन दिया है यहां पर दिखिए आपका यह आपका पूरा पूरा यह था तो पहले वाला परेकिट लगा कर रहे थे स्क्राइब एक वैलू देदी है तो इक्वल पार्ट्स में दिस्टीब्यूट यह कर देगा है ठीक है इक्वली पार्ट्स में इचीए दिहान लग नहीं है तो फास्ट हाफ और सेकेंड आप जैडिट वैरीबल नेम कुछ में आप लिया सकते हो अब नेक्स्ट देखने हैं स्ट्रेटिकल ऑपरेशन्स पॉन्दा एस स्ट्रेटिकल ऑपरेशन्स के अंदर देखिए पहले हमने इस से पिछले चैप्टर के अंदर अच्छे से प्टेटिकल ऑपरेशन्स मीन मीडियन मौन इसके अलावा आपका और भी काफे सारे थे इसके अंदर तो अब हम इसमें आगे बढ़ा था हमने अब कुछ स्ट्रेटिकल ऑपरेशन्स भी एरेस के उपर करेंगे नमपाई एरे के उपर नमपाई प्रवाइट त का फंक्शन्स टू परफॉर्म मैंने यूसफुल स्ट्रेटिकल अपरेशन्स ऑन एरे इन इस सेक्षिन हम यहीं डिसकस करेंगे यहां पर देखिए फर्स्ट हमें दिया गया लेड़ेस कंसीड़ टू एरे मालों सब्सक्राइब एक एरे यह है यह यह हमारा देखिए टू तो रोबण गई आपकी अब अगर मालों सब्सक्राइब बहुत सिंपल वाले पहले देखिए है कि 11 क्लास है मैकसिमम मेर्वन हमें निकालना है तो यह देखिए हमने एरे बन का डोट मैक्स फॉंक्शन लगा दिया डोट मैक्स करने से वह देखिए मैकिम अलिमेंट इसका यही है 8 यह अर्य बी में से maximum element निकालते हैं तो इस समीना इस में सिक्स है maximum element ठीक है आगया अगर देखिए मालूस सब्सक्राइब हमने धे दिए access 1 ठीक है इट घिवस कोलम वाइज मैक्सिमम कोलम वाइज वण एक्सिस का तो पहले बाली में से अगर हम निकालते हैं तो आपका यह आएगा 6 ठीक है और दूसरे बाले में से आपका आएगा 4 ठीक है तो ये आपका इस तरीके से elements maximum निकल देंगे इसमें आपका 3 निकल गया और इसमें आपका 4 निकल गया एक से दिखिए अगर मावले स्ब्सम जीरो देते हैं तो यह रोवाइस करेगा ठीक है रोवाइस के कोडिंग यहां पर देखे अगर इस में दिखेंगे तो पहले वाले में से तीनोट चाहरा पीसे चाहर और शी और दो के से चे आगया ऐसी मिनिमूम सेम इसी तरीके है मिनिम function का use करके minimum देखिए इसमें आपका minus 3 ही है ठीक है और यहां पर आपका अगर आप minimum B में निकालो के पूरे के पूरे array में सब्सक्राइब कर लिए तो आपकी minimum है ठीक है अगर अगर आप इसको करोगे तो आपका यह तीन और दो ही आएगा ऐसे सम कर सकते हैं सभी सभी elements का सम करने के लिए सभी elements का एक सम कर दिया और बीवले का भी सम कर दिया ठीक है अब देखिए यहां पर अलग थोड़ा सा कि हमने access दे दिया access में आप क्या होगा access बंड एक्स कोलम वाइस ठीक है तो इसके एक्स करते हैं तो उसके फस्क वाइस है तो रहेगा हमने जब एक्स बंड दियां के यहां पर आइक्स जीरो दिया है तो एक्स जीरो धिया एग्स पॉलंवाइस बोलंबाइस आपका मीन निकल जाएगा और यहां पर आपका रोगास मीन निकल जाएगा नेक्स्स देखते हैं स्टीडी देट इस पॉर्थ स्टेंडर्ड डिवीशन तुम्हें पहले भी पढ़ा था इससे पिछले चैप्टर के अंदर तो सेंडर्ड डिवीशन भी हम इसमें निकाल सकते हैं नंपाई अरे में रहे की सिंपल एस्टीडी फंक्शन आप लगाऊगे स्टेंडर्ड डिवीशन निकल जाएगा आप इसलिए वीडियो में देख सकते हो इसलिए चैप्टर बुरा में बढ़ागा इसका फॉंक्शन प्राफ फार्मूला क्या था स्टेंडर्ड वीचे निकाल लगा तो इस एरे कभी निकल जागा और एकसे जीरो हो दिया तो देगा और यहां पर रोवाइस निकाल देगा अब देखें नेक्स्ट कंसेप्ट है लोडिंग एरेज फ्रॉम दा फाइल किसी फाइल से हम एरेज को कैसे लोड करेंगे फ्रेंड से इसमें सम्टाइम से वी में हैव डाटा इन दा फाइल्स दको कभी कभी किया था में डाटा फाइल्स के अंदर होता है एंड वी में नीड तो लोड देट डाटा इन अन एरे के टुझम पर फोक्रसेंशिन ईकले में एरे में यह ठिसके उसे होता है और फ़क हाई बार ग्रू ठ्रेक्ट क कर अठ अब गी है तो उस दाटर को आपको टक्ट फैल से डंप इरे ट्रू आपको पाइफन के अंदर लेके आना है इच रो इन टेक्स्ट फाइल मस्ट हैव दे सेम नंबर ओफ यह रखना तको वह जरूरी है इन ओर्डर तो लोड़ दे डाटा फ्रम टेक्स्ट फाइल इंटो दे नम पाई आ रहे तको मालों सपोज हमने यह फाइल बना रहे डाड़ टी एकस्टी फाइल बनाया है इसके अंदर कंटेंट में आपको दिखाता हूँ यह देखिए यह इसका नदर रखे है को मा से सब्ग्रेट करते हैं बीड़ टैप का यूज किया है तो इसके अंदर जो हम चारे है वह इस टेप से हमारी फाइल बनेगी हमने नॉर्मल अमने यहां पर देखिए पहले मैंने इंपोर्ट करवा लिया है नमपाई एरे को उसके बाद हमने student data में np.load that is the function load text function c drive nc8 में पात दे दिया data dog txt है इसमें skip rows 1 का मतलब होता है कि पहली row वो skip कर देगा यह देखिए मालों से बोदर में data को देखते हैं इसमें पहली row के अंदर हमारा heading से इस heading को skip करने के लिए हमने लिखा skip rows 1 delamater हमने इसमें दे दिया कोमा से separate है हमारी delamater हमने इसमें कोमा दिया है कि कोमा से separate है और d type int है क्योंकि इंटीजर values है सारी जो इसको तो हम भी pick कर के लिए कि आनिए एंटर करेंगे तो इसके तरीके से आपका data इस array के अंदर आच आएगा यह concept आपको इस एंटिक बुक में बदा आए गया है जो में आपको practically भी करके दिखाया इंदर इसके अंदर हमने एक function में skip row 1 किया था इसका मतलब है कि जो पहली रो है indicates that the first row in the header row होगी हमारी obviously जो मनें फाइल बनाए थी इसको हटाने के लिए हम उसको skip करने कर इसका use करते हैं skip row 1 तो जितने row 1 skip कर सकते हो तो टैलिमेटर स्पेसिफाय करें कुट की वेल्यू आप किस तरीके से सप्रेटीट है समारी इस वाली फाइल के अंदर सभी किस वेल्यू से सप्रेटीट है ठीक है तो मने कोमा दे दिये कि को मश्राइब सारी टैब कुछ भी जे सकते हो आप और एने अधर क्रेक्टर ही टाइब देखिए हमने इसके अंदर दिया था तो जोन से टाइब का होगा वो डाटा में इस पर लिख देंगे तो इसमें कंसेप्टर बदाया है वी के लोड इच रो और कोलम्स ऑफ डाटा फाइल इंटू दिफरेंट नमपाई हम चाहते हैं कि हर एक रो या फिर कोलम आपकी अलग अलग नमपाई एरे में आ जाए ठीक है इसके लिए आप अनपैक पैरामेटर का यूज करते हैं इसके अंदर देखिए अब अनपैक इस इकल टू फॉल्स बाइडेपाल्ट होता है मिस्ट वी केन एक्टेक्ट ली इच रो हम सारी सारी रूस को एक्टेक्ट क को मbula पर कोलमStar स्यप्रेट हूं लेकर आएंगे द्रू में और सबकेस्ब रोज के बगार संप्रवाएंगे इसमें हो जाएगा और इसमें क्योंगर सब्पनेक्रारों करते है कि हम इसके अंदर रोवाइज लेने के लिए अनपेक को फॉल्स कर देते हैं ठीक है यहाँ पर देखिए अगर मालूमने बाइडी फॉल्ट कुछ नहीं दिया है तो उस केस में आपका अनपेक फॉल्सी रहेगा तो इस केस में देखिए अगर आप सुद्रेंट बन को देखत सब्सक्राइब करने के लिए हम देखिए अनपेक करना ज़रूरी होगा और साथ में हमने क्या किया है डाटा टाइप भी आपको इंटीचर देंगे कि बाकि से मैं है यहां पर देखिए निकल के आ गया है यहां आपका हैँए था या दिखा दिखते हूं यह था है में हमारा थेचिट फैक हमारा यहां से तरीक से था हम पहले को रहाट यहां से उझा गयी पर दूसरी club कि अब पहले वाले में आपका पहली कोलम उठ का गई है क्योंकि हमने यहां पर को लंबाइज दिया है अंपक्ट रू किया है तो क्या तो क्योंबाइज निकल के आएगा जो पहरे किया था इस इसे पहले वाला इसमें एमुश्य कुछ नहीं दिये था डिफल्ट वेल रहती है तो रोगा इस तरिकी सारे सारे आरे जमानक बन गए हैं यहां पर देखिए हमने skip वैसे हमने one कर दिया है ठीक है तो इसे roll number वाले में तो यह आएगा उड़के और बाकि marks one marks two marks three आ गया यह देखिए इसी देखिए थे यह जाते थे यह roll number वाली थी यह marks वाली थी यह marks थी तो यह represent भी easy हो जाएगा इसमें नेक्स देखते हैं using numpy get from text function ठीक है यह भी काफी useful function है देखिए basically इसके अंदर जो get from txt जो method है इस another method है जिसके थुरू हम numpy के through load कर सकते data from the files जहते हमने पहले भी किया उसी तरीके थे concept है ठीकिन थोड़ा सा advanced है से as compared to load txt gen from txt जो function है हमारा can also handle the missing value को यह वो नहीं कर पा रहा था उसमें सारे-सारे values को चाहिए दर्वाज error आ रहेगा इसमें missing values को भी handle कर सकते है इंदे data file let us look at the following example जैसे माला सब्सक्राइब में data missing.txt नाम से पहले हमें चलाया था load text वाला इसमें error आ रहेगा यह नहीं चला पाएगा इसके लिए अलग से function बनाया गया जो अच्छे दर्वाइड है और वो इसको handle कर लेता है यह देकि जैसे इन्होंने यहां पर एक यहां पर इसको मिला वहां पर उसने इसको एन एन से रिप्रेजेंट करती है यहां पर वैलियो उसको नहीं बिली बाकि एरे पूरा बना दिया है ठीक है इसमें देखिए बाइडिफाल्ट सब्सक्राइब डोट इसने क्यों लगाया है क्योंकि जो numbers है उसको उसने बाइडिफाल्ट अब देखिए मालो फंक्शन कर सकते हैं कि कीजी और में चाहिए मालो सब्सक्राइब इसके इसके अंदर डी टाइप जो है जैसा में पिछले वाले में देखा था लोग टेक्स्ट वाले में अगर कर देते हैं तो वह सब्सक्राइब करते हैं तो उसमें भी यह आपका माइनस बन करने के लिए क्लिए लेकिन इसके रिए बैटर जो ने बताया है वह है आपका एक स्पेसिफेट वैल्यू यूजिंग पैरमेटर फिलिंग अंडर्सकोर वैल्यू के थ्रू भी हम इसको एक्जेक्ट करते जो हम है अंडर्सकोर ब्लेकर करना चाहते हैं तो इस खेली क्या कर रहें हमने देखिए में फ्लिंग वैल्यूस फेलिंग अंडर्सकोर वैल्यूस इक्वल टू माइनस ट्रिपल नाइन लिग दिया तो यहां पर दिया और डी टाइप अब नहीं लगाया उसको ले कि आया है ठीक है काफी सिंपल है पहले जाता यह लेकिन आपको ध्यान रखना है कि यह भला जो फांचान है वो लोड टेक्स्ट के जो मैथड़ था इससे काफी ज्यादा पावरफुल है यूस्फुल है आप देखिए नेक्स देखते हैं छोटा सा कंसर पे चैप्टर में बताया गया है कि सेविंग डंपाई एरे इस टू इन फाइल्स अब उल्टा हमें नंपाई एरे को फाइल में सेव करवाना है डिस के अंदर तो बहुत सिंपल फंक्शन है इ सेव टेक्स को जादा परमेटर भी नहीं चाहिए हमें देखिए कहते करेंगे टेक्स फाइल के अंदर करने के लिए एंपी डॉट सेव टेक्स फंक्शन है इसका इसमें सिंपल वैता ही हमने पैरमेटर देए कुनसी फाइल में कहा पर चाहते हैं पूरा फोल्टर करना बग सब्सक्राइब के अंदर से हमें डालवाना है डालमेंटर वही कोमा लेना है हमें कोमा लगागे रखेगा फाइल के अंदर और एफम्टी हमने परसेंटेज आई दे दिया है वी हैव यूज पैरमेटर एफम्टी टू स्पेसिफाइब फॉर्मेट इन विच डाटा आर्ट से किस फॉर्मेट में वह डाटा सेव हो हमने बाइडिफॉल्ट वैसे इसका फ्लोट होता है जैसा आपको पता यह नमपाई अर्म फ्लोट चलता है हमने आई दिए तो इंटीजर करेगा ठीक है क्लिर एकम सेट इसको प्रैक्टिकली साथ साथ जरूर करके देख लेना वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ज्यादे ज्यादा अपने फ्रेंट्स के शेयर कीजिए नेक्स्ट चेप्टर में हम जल्द मिलेंगे थैंक्यू फ्रेंट्स